Gurugram समेत हरियाणा की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर एक अपडेट आप तक पहुंचे सबसे पहले।
अगले साल 5 राज्यों में विधानसभा चुनाव है। उससे पहले एक तरफ बीजेपी सत्ता की चाह में लगी है तो वहीं दूसरी ओर कांग्रेस अपनी साख बचाने में जुटी है। पंजाब में हुई सीएम पलट की राजनीति तो सभी ने देखी, लेकिन अब कांग्रेस की नजर Rajasthan में है। इससे ये समझा जा सकता है कि क्या Rajasthan में सब कुछ ठीक है या नहीं। इसका अंदाजा तो Sachin Pilot की लगातार हो रही मीटिंग से लगाया जा सकता है। जी हां, पंजाब के बाद अब Rajasthan में Congress High Command सरकार और संगठन में बदलावों की तैयारी कर रहा है। बदलाव से पहले कांग्रेस में Delhi से लेकर जयपुर तक सियासी हलचल तेज हो गई है। Delhi में इन बदलाव का खाका तैयार करने को लेकर बैठकों का दौर जारी है। Sachin Pilot कल से Delhi दौरे पर हैं। शुक्रवार को पायलट ने राहुल गांधी और प्रियंका गांधी से मुलाकात की है। Sachin Pilot आज भी कई नेताओं से मिले। इन मुलाकातों को Rajasthan में बदलाव से पहले की तैयारियों से जोड़कर देखा जा रहा है। वहीं 1 अक्टूबर को कांग्रेस नेता दिग्विजय सिंह के प्रस्तावित जयपुर दौरे में मंत्री विधायकों की बैठक लेने के कार्यक्रम ने भी सियासी हलकों में चर्चाएं छोड़ दी हैं। स्वास्थ्य मंत्री रघु शर्मा की भी शुक्रवार को राहुल गांधी से मुलाकात की चर्चा है। अक्टूबर में कभी भी इन बदलावों की शुरुआत होने के आसार हैं। मंत्रिमंडल फेरबदल से बदलाव की शुरुआत होगी। इसके बाद संगठन के खाली पड़े पदों पर नियुक्तियां होंगी। मुख्यमंत्री Ashok Gehlot और Sachin Pilot खेमों के बीच खींचतान भी जारी है। इस बीच अब Sachin Pilot खेमे के लंबित मुद्दों पर जल्द समाधान पर काम आगे बढ़ सकता है। Rajasthan में सत्ता संगठन में फेरबदल से पहले Delhi में लॉबिंग तेज हो गई है। कई मंत्रियों ने Delhi जाकर अपने राजनीतिक आकाओं के जरिए सियासी हवा के रुख की टोह लेना शुरू कर दिया है। कई नेता और मंत्री Delhi जाकर आ चुके हैं। गहलोत सरकार में शामिल कई मंत्री अब ड्रॉप होने से बचने के लिए भी सियासी आकाओं के जरिए लॉबिंग कर रहे हैं, तो कुछ मंत्री बनने के दावेदार विधायकों ने भी अपने स्तर पर लॉबिंग शुरू कर दी है। अब ऐसे में देखने वाली बात है कि Rajasthan में क्या तस्वीर देखने को मिलती है, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। Bureau report, news.